नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel शिक्षा सखा पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा सात की हिंदी की पाठ्य पुस्तक बाल महाभारत कथा का अध्याय 22। अध्याय का नाम है अज्ञातवास। इस वीडियो में हम इस पाठ का सार, प्रश्नाभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको अध्याय 21 यक्ष प्रश्न पाठ के सार, प्रश्नाभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में सब्जेक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है। आप जिस भी सब्जेक्ट के लेसन को देखना चाहते हैं मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए अब हम पाठ की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम पाठ का सार करेंगे। पांडव अपना अपना वेश बदलकर राजा विराट के यहाँ चाकरी करने लगे। विराट को लगा कि ये लोग कुशल प्रशासनिक हैं, अतः उनके आग्रह पर विश्वास दिलाने पर उनको सेवा में रखा गया, उनके मन मुताबिक कार्य में लगा दिया। राजा विराट के यहाँ युधिष्ठिर ने अपना नाम कंक रखा। वह जुआ, शतरंज आदि खेलों के द्वारा राजा विराट का मनोरंजन करते थे। वहाँ भीम का नाम बल्लभ रखा गया। भीम रसोइयों का मुखिया बन गया। वह राजा विराट के रसोई में खाना बनाता था। अर्जुन का नाम बृहन्नला रखा गया। उसका काम था विराट की राजकुमारी उत्तरा को संगीत और नृत्य की शिक्षा दीक्षा देना। नकुल घोड़ों को साधने का काम करने लगा। नकुल का नाम ग्रंथिक रखा गया। सहदेव का नाम तंतीपाल रखा गया। वे गाय बैलों की देखभाल करते थे। द्रौपदी का नाम सैरेंद्री रखा गया। वह राजा विराट की पत्नी की सेवा करती थी। रानी सुदेक्षणा का भाई कीचक बड़ा ही बलिष्ठ और वीर था। जब जब से पांडवों के वनवास की अवधि पूरी हुई थी तभी से दुर्योधन गुप्तचरों के माध्यम से पांडवों की खोज करने लगा था। इन्हीं दिनों कीचक के मारे जाने की खबर फैल गई। दुर्योधन समझ गया कि कीचक का वध भीम ने ही किया होगा। दुर्योधन ने राजसभा में अपना विचार प्रकट करते हुए कहा, पांडव शायद विराट के नगर में छिपे हैं, अतः हमें विराट नगर पर हमला कर देना चाहिए। यदि हम अज्ञातवास की अवधि पूरी होने से पहले उन्हें उनका पता कर लें तो शर्त के अनुसार पांडवों को बारह वर्ष और वनवास काटना पड़ेगा।
अपनी पुरानी शत्रुता का बदला लेने के लिए मत्स्य देश के दक्षिणी हिस्से पर त्रिगर्त राज की सेना ने आक्रमण करके गायों के झुंड के झुंड अपने कब्जे में कर लिए। युधिष्ठिर की सलाह पर अर्जुन को छोड़कर बाकी पांडव विराट के साथ युद्ध में चले गए। विराट को सुशर्मा ने बंदी बना लिया। तब युधिष्ठिर ने भीम से कहा, भीम, विराट को अभी छुड़ाकर लाना होगा और सुशर्मा का अहंकार चूर करना होगा। यह कार्य तुम्हें शांतिपूर्वक करना होगा ताकि तुम पहचान में न आओ। शत्रु तुम्हें तुरंत पहचान जाएँगे, इसलिए यह कार्य सामान्य लोगों की भांति रथ पर बैठकर और धनुष बाण के सहारे लड़ना होगा। भीम रथ पर बैठकर बाणों की वर्षा करने लगे। कुछ ही देर में भीम ने विराट को छुड़ा लिया और सुशर्मा को बंदी बना लिया। राजा विराट की विजय होने की खबर नगर में फैली तो वहाँ की प्रजा उनके स्वागत में जुट गए और खुशियाँ मनाने लगे। तभी दुर्योधन ने राजकुमार उत्तर पर हमला कर दिया। राजकुमार उत्तर कौरव सेना को देखकर घबरा गया। द्रौपदी के प्रस्ताव पर अर्जुन को उत्तर का सारथी बनाया गया था। उत्तर के घबराने पर अर्जुन ने कहा, राजकुमार घबराओ नहीं, अब तो सिर्फ घोड़ों की रास संभाल लो। उत्तर को सारथी बनाकर अर्जुन युद्ध को तैयार हो गया। द्रोण को विश्वास हो गया, यह तो अर्जुन है। यह बात संकेत से भीष्म को भी बता दिया। अर्जुन ने गांडीव संभाल लिया और उस पर डोरी चढ़ाकर तीन बार जोर से टंकार की। कौरव सेना टंकार की ध्वनि सुनकर सचेत भी हो नहीं पाई थी कि अर्जुन ने खड़े होकर शंख की ध्वनि की, जिससे कौरव सेना थर्रा उठी और उसमें खलबली मच गई। अब हम इस पाठ के प्रश्न अभ्यास करेंगे। विराट के दरबार में युधिष्ठिर को कौन सा काम सौंपा गया था? उत्तर, कंक के नाम से विराट के दरबारी बन गए और राजा के साथ चौपर खेलकर दिन बिताने लगे। प्रश्न दो, भीम को क्या मिला? उत्तर, भीम को रसोइयों का मुखिया बनाया गया, वे बल्लभ के रूप में काम करने लगे। प्रश्न तीन, कीचक कौन था? उसकी वीरता के बारे में लिखिए। उत्तर, कीचक सुदक्षिणा का भाई था। वह बड़ा ही बलिष्ठ और प्रतापी वीर था। कीचक ने राजा विराट के साम्राज्य एवं शक्ति का काफी विस्तार किया था। प्रश्न चार, कीचक का वध किसने किया? उत्तर, कीचक का वध भीम ने किया। प्रश्न पाँच, दुर्योधन ने कैसे अनुमान लगाया कि पांडव मत्स्य देश में हैं? उत्तर, कीचक के बारे में बारे में मारे जाने की सूचना के बाद ही दुर्योधन की शंका बढ़ी कि हो न हो कीचक का वध भीम ने ही किया होगा, यह दुर्योधन का अनुमान था। प्रश्न छः, सुशर्मा को किस ओर आक्रमण की जिम्मेदारी दी गई थी? उत्तर, सुशर्मा को मत्स्य राज्य पर दक्षिण की ओर से आक्रमण करने की जिम्मेदारी दी गई थी। प्रश्न सात, अर्जुन ने राजकुमार का हौसला बढ़ाते हुए क्या कहा? उत्तर, अर्जुन ने राजकुमार उत्तर का हिम्मत बढ़ाते हुए कहा कि राजकुमार घबराओ नहीं, तुम सिर्फ घोड़ों की रास संभालो।
अब हम इस पाठ के बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, अर्जुन किस वेश में दरबार में गया था? ए राजा, बी फकीर, सी स्त्री, बी बूढ़ा। इसका सही उत्तर है सी स्त्री। प्रश्न दो, भीमसेन किस नाम से रसोइयों का मुखिया बनकर रहने लगा था? ए योगी, बी धर्म, सी राज, डी बल्लभ। इसका सही उत्तर है डी बल्लभ। प्रश्न तीन, कंक राजा के साथ क्या खेलकर दिन व्यतीत करते थे? ए चौपड़, बी शतरंज, सी लूडो, डी घूमकर। इसका सही उत्तर है ए चौपड़। प्रश्न चार, राजा का सबसे प्रति क्या विचार था? ए राज करने योग्य, बी लड़ने योग्य, सी घूमने योग्य, डी काम करने योग्य। इसका सही उत्तर है डी काम करने योग्य। प्रश्न पाँच, युधिष्ठिर ने अपना नाम बदलकर क्या रखा था? ए योगी, बी मूरू, सी कंक, डी समूह। इसका सही उत्तर है सी कंक। प्रश्न छः, अपने पतियों की प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए रानी को क्या करना पड़ा था? ए दासी बनना पड़ा, बी सैनिक बनना पड़ा, सी पढ़ना पड़ा, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है ए दासी बनना पड़ा। प्रश्न सात, नकुल ने अपना नाम बदलकर क्या रखा था? ए ग्रंथिक, बी कीचक, सी योगी, डी राजकुमार। इसका सही उत्तर है ए ग्रंथिक। प्रश्न आठ, अर्जुन रनिवास की स्त्रियों और कन्याओं को क्या सिखाते थे? ए खेल, बी नाचना, सी गाना बजाना, डी बी और सी दोनों। इसका सही उत्तर है डी बी और सी दोनों। प्रश्न नौ, विराट की कन्या का क्या नाम था? ए उत्तरा, बी रानी देवी, सी सरस्वती, डी सुमन। इसका सही उत्तर है ए उत्तरा। प्रश्न दस, रानी सुदेक्षणा के भाई का क्या नाम था? A Sandeep, B Rajguru, C Kichak, D Dushasan. इसका सही उत्तर है सी कीचक। प्रश्न ग्यारह, दुर्योधन ने किस देश पर हमला किया था? A Matsya, B Magadh, C Dwarika, D Ang. इसका सही उत्तर है ए मत्स्य। प्रश्न बारह, विराट की पत्नी का क्या नाम था? A Sumika, B Kalyani, C Sudekshana, D Satyavati. इसका सही उत्तर है सी सुदेक्षणा। प्रश्न तेरह, युधिष्ठिर ने किसे विराट को छुड़ा लाने को कहा था? A Bhim, B Duryodhan, C Kichak, D Rajkumar. इसका सही उत्तर है ए भीम। प्रश्न चौदह, दुर्योधन ने किस ओर तबाही मचा रखी थी? ए उत्तर, बी पूर्व, सी पश्चिम, डी दक्षिण। इसका सही उत्तर है ए उत्तर। प्रश्न पंद्रह, भीम ने राजा विराट को छुड़ाकर किसको कैद में किया? ए राजा सुशर्मा, बी राजकुमार, सी दुर्योधन, डी कीचक। इसका सही उत्तर है ए राजा सुशर्मा। तो यहाँ पर हमारा अध्याय 22 का प्रश्न अभ्यास का कार्य पूरा हो गया है। अगले वीडियो में मैं आपको अध्याय 23 प्रतिज्ञा पूर्ति पाठ का सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.